हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel cook with Hema में। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं Samosa banane ki vidhi. Samosa तो आपने बहुत बार खाए होंगे और बहुत बार बनाए भी होंगे, लेकिन आज हम इनको बेक करके Samosa को बनाने जा रहे हैं। इतने क्रिस्पी बनते हैं ये Samosa कि हम आपको क्या बताएं, आपको पता ही नहीं चलेगा कि इनको हमने बेक करके बनाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Samosa बनाने के लिए हमने मैदा लिया है, ये डेढ़ कप मैदा है और इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे, एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डाल देंगे और छः टेबलस्पून हमने इसमें आयल डाला है। ये लगभग 40 ग्राम आयल है। आयल हमको इसमें ज़्यादा डालना है क्योंकि जो मोयन होता है वो हम थोड़ा सा इसमें ज़्यादा लगाएंगे और इसको अच्छे से हमको मिला लेना है। ये अच्छे से हमने मिला लिया है। अब हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल करके इसका सख्त डो तैयार करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और हम आटा का डो लगाते जाएंगे, क्योंकि हमको इसका सख्त डो लगाना है, बहुत सॉफ्ट नहीं बनाना है, क्योंकि Samosa का जो डो लगता है सख्त लगता है तो उससे Samosa काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। तो ये डो हमने बना लिया है इसका। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो इसको हमने एक प्लेट से ढक दिया है और इसको हम साइड में रख देते हैं। इसके बाद हम Samosa की स्टफिंग तैयार करते हैं। इसके लिए हमने एक पैन चढ़ाया है, उसमें 2-3 टेबलस्पून हमने ऑयल डाला है, एक छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है, एक छोटा चम्मच सौंफ डाली है और एक चम्मच हमने इसमें साबुत धनिया डाल दी है, 2 हरी मिर्च काट के डाल दी है। इन सब चीज़ों को हम हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। और ये 4 मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं जिनको हमने मोटा-मोटा सा तोड़ लिया है। हमें इसको ग्रेट बिल्कुल भी नहीं करना है। आधी चम्मच इसमें नमक डाल दिया है और इसको अच्छे से हमको भूनना है। एक चम्मच हमने इसमें भुना जीरा डाला है, एक चम्मच चाट मसाला डाला है और हम इन सब चीज़ों को डाल करके इनको हम अच्छे से भून लेंगे। इस तरह से भूनने से जो आलू का मॉइस्चर होता है वो कम हो जाता है और आलू बहुत टेस्टी बन जाते हैं। हम इसमें काजू डालना भूल गए थे तो हमने कढ़ाई में आलू को साइड करके एक चम्मच ऑयल डाल दिया है और उसमें हमने काजू डाल दिए हैं। काजू को हल्का गुलाबी करने तक हम भून लेंगे और ये गुलाबी हो चुके हैं। उसी ऑयल में हमने एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डाल दी है। कश्मीरी मिर्च डालने से जो स्टफिंग है उसका कलर बहुत अच्छा आएगा और स्वाद भी अच्छा आएगा। तो इन सब चीज़ों को हम इसमें मिला देते हैं। वो आलू को हम स्पैचुला से दबाते जाएंगे और इसके जो मोटे-मोटे टुकड़े हैं इनको हम छोटा कर देंगे और अच्छे से इनको भून देंगे।
आप इसमें हरी मटर या फिर पनीर के टुकड़े भी छोटे-छोटे करके डाल सकते हैं, वो भी स्टफिंग में बहुत अच्छी लगती है। हमने एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाल दिया है, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं। इधर हमने कुकर में नमक डाल दिया है और गैस पर चढ़ा दिया है। प्री हीट होने के लिए हमने इसको रख दिया है। ये नमक हमारा कई बार हम बेक कर चुके हैं, ये वही नमक है। आप भी इस इसी तरह से नमक को यूज़ करिए। बेक करने के बाद एक डिब्बे में रख दीजिए और बार-बार इसको यूज़ कर सकते हैं। ऊपर से हमने ढक्कन लगा दिया है और उसको प्री हीट होने के लिए रख दिया है। इधर हमने एक थाली तैयार कर ली है, उसके ऊपर एल्युमिनियम फॉयल लगा दिया है, जिससे कि Samosa जब हम इसमें रखेंगे तो वो इसमें चिपकेंगे नहीं और अच्छे से बेक हो जाएंगे। अब जो हमारा डो है इसको हम सॉफ्ट कर लेते हैं, हाथों से मसल लेते हैं और ये बढ़िया सा डो तैयार हो जाएगा। इसको हमने मसल लिया है। अब इसकी हमको लोई बनाना है। डो को हम बराबर बराबर भागों में बांट लेंगे। थोड़ी सी बड़ी लोई बनाना है क्योंकि एक लोई में हमारे दो Samosa बनेंगे। तो इस तरीके से लोई बना लिया है और एक लोई को ले करके हाथों से ऐसे मसल के उसको चिकना कर लेंगे और उसके बाद इस तरह से हाथों में दबा करके हम बेलन से बेल करके इसकी एक हमें पूड़ी सी बना लेनी है। इसको हमको गोल शेप में नहीं बेलना है, ओवल शेप में बेलना है और ना बहुत मोटा करना है और ना ही बहुत पतला करना है। तो ये हमने बेल लिया है। अब आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, ना बहुत पतला है और ना ही बहुत मोटा है। इसको बीच से हम चाकू से काट देंगे और एक शीट को ले करके इसके साइड में पानी लगा देंगे। पानी लगा करके इसको हम ऐसे मोड़ करके एक कोन की तरह हम बना देंगे, यानी इसका कोन का शेप हमें देना है और जो कॉर्नर है इनको अच्छे से चिपका देना है। और हाथों के बीच में इस तरह से हमें रख करके इसमें हमें जो स्टफिंग तैयार की है वो रखना है। तो पहले हम थोड़ी सी स्टफिंग रखेंगे और चम्मच से इसके नीचे प्रेस कर देंगे, जिससे कि जो इसकी नोक है उसमें अच्छे से भर जाए और नोक भी अच्छे से बन जाए और नीचे तक स्टफिंग पहुंच जाए। और उसके बाद हमने इसमें ऊपर और स्टफिंग रख दी है और जो पीछे वाला कॉर्नर है इसमें हम एक प्लेट डालते हुए इसको अच्छे से चिपका देंगे और उसके पहले हम इसमें थोड़ा सा पानी लगा देंगे। तो जो हमने प्लेट डाली है ये और जो चिपकाया था इन दोनों को आमने सामने से हम इसको मिला देंगे, यानी कि दोनों सीधान में रहने चाहिए। जब ये सीधान में रहते हैं तो Samosa हमारा बहुत अच्छा बनता है और एकदम परफेक्ट तैयार होता है। तो ये Samosa देखिए कितनी जल्दी से बन करके तैयार हो गया है। इसी तरीके से हमें सारे Samosa को भर लेना है। दूसरी सीट में भी हम ऐसे पानी लगा करके इसकी कोन बना लेंगे।
फिर आलू को जो स्टफिंग तैयार की है उसको पहले नीचे भरेंगे, जिससे इसके जो नीचे का नोक है वो अच्छे से सेट हो जाए उसमें। और ऊपर से स्टफिंग भर करके थोड़ा सा हाथों से प्रेस कर देंगे और पानी लगा करके इसमें एक प्लेट डालते हुए इसको हम चिपका देंगे। और हमें अच्छी तरीके से चिपकाना है, इसको हमें अच्छे से दबा देना है, जिससे कि जो ये हिस्सा मोटा हो जाता है तो ये पतला भी हो जाएगा और ये चिपक भी जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये Samosa बन कर के तैयार हो गया है। इसी तरीके से हमको सारे समोसे इसके बना लेने हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दीजिए, पास में बनी हुई बेल आइकन को भी दबा दीजिए और अगर वीडियो हमारा पसंद आए तो उसको like ज़रूर कीजिए। तो इसी तरीके से हमने जो सारे Samosa थे उनको हमने बना लिया है। ये हमने थोड़ी सी घर के दूध की मलाई लिया है और थोड़ा सा दूध डाल दिया है और उसको मिक्स करके इस तरह से ब्रश से हम पूरे Samosa पे कोट कर देंगे। कोटिंग करने से जो Samosa हमारे बनेंगे क्रिस्पी बनेंगे। तो इस तरह से हमने सब पे कोट कर दिया है और कुकर भी प्री हीट हो चुका है और इसमें ये थाली हम रख देते हैं। सावधानी से रखना है क्योंकि जो है काफ़ी गर्म है कुकर। और इसकी हमने गैस स्टिक और मिसिल दोनों चीज़ निकाल दी है और 30 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको रख देते हैं। 30 मिनट हो चुके हैं और हमने देखा है, देखिए Samosa कितनी अच्छे बन करके तैयार हुए हैं। इन्हें देख करके कोई कह सकता है कि इनको हमने बेक किया है। ये एकदम जैसे लग रहा है हमने डीप फ्राई करके बनाए हैं। जो दूसरा बैच था उसको भी हमने उसी में रख दिया है और ये वाले Samosa भी बन करके एकदम तैयार हो गए हैं। इनको हमने प्लेट में निकाल लिया है। तो देखिए दोस्तों, कितनी जल्दी से ये Samosa बन करके तैयार हो गए हैं और कितनी क्रिस्पी Samosa बने हुए हैं और देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं और चारों तरफ से कितने अच्छे से ये सिके हुए हैं। बस पीछे का जो कॉर्न, जो पीछे का हिस्सा है वो थोड़ा सा डार्क हो गया है क्योंकि वो थाली में तली में रहता है, तो इस वजह से वो थोड़ा सा डार्क हो गया है। अब इसको हम आपको तोड़ के दिखाते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी है और कितना बढ़िया Samosa ये बना हुआ है और कितना सॉफ्ट है ये। तो इस तरह से Samosa आप भी अपने घर में एक बार ज़रूर बनाइए, खाइए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए ईट हेल्दी, थिंक हेल्दी।